हेलो, राधे राधे। आज मैं आपको Gopal Ji ke liye बहुत सुंदर चोली बनाना सिखाऊँगी और बिल्कुल aasan तरीके से सिखाऊँगी। तो चलिए, दस नंबर की सिलाई ले ली है मैंने और तीन प्लाई की ऊन है और वाइट और पिंक कलर से चोली बनाऊँगी। तो चलिए, ये अठारह फंदे डाल लिए है मैंने। अब मैं उल्टी सीधी सिलाई उतार दूँगी इसमें और उसके बाद दिखाती हूँ कैसा डिजाइन डालूँगी इसमें और कैसे बनाऊँगी चोली को मैं। ये सीधी सिलाई कंप्लीट कर ली है मैंने। अब मैं उल्टी सिलाई उतार रही हूँ इसमें। लीजिए, एक सीधी और एक उल्टी सिलाई दोनों उतार ली है मैंने और अब मैं सीधी सिलाई उतारूंगी। पहले दो फंदे उल्टे बनाऊंगी बटन पट्टी के लिए और फिर मैं फंदे बढ़ाऊंगी धागा आगे की साइड करके एक फंदे में सिलाई डालकर और फिर उसके सिलाई के ऊपर से घुमाकर जाली बनाऊंगी और एक एक फंदा बढ़ाऊंगी। सब फंदों के ऊपर मैं फंदे बढ़ाऊंगी और पीछे वाले जो फंदे बचेंगे उनको उल्टा ही बनाऊंगी बटन पट्टी के लिए। तो चलिए इस सिलाई को मैं कंप्लीट कर लेती हूँ और फिर आगे दिखाती हूँ। लीजिए, ये पूरी सिलाई के ऊपर मैंने फंदे बढ़ा लिए हैं और सिलाई को कर लिया कंप्लीट। अब मैं उल्टी सिलाई बनाऊंगी। उल्टी सिलाई में कोई भी फंदा नहीं बढ़ाना है, सिर्फ उल्टी उल्टी बनानी है। लीजिए, ये उल्टी सिलाई भी मैंने कंप्लीट कर ली है। अब मैं एक सिलाई सीधी बनाऊंगी और इस सिलाई में भी कोई फंदा नहीं बढ़ाना, ऐसे ही बनानी है। लीजिए, ये मैंने सीधी सिलाई भी कंप्लीट कर ली है। अब मैं वाइट कलर की ऊन से बनाऊंगी, उल्टी साइड से उल्टी उल्टी सिलाई बनाऊंगी और इसमें भी कोई फंदा नहीं बढ़ाना है, ऐसे ही बनानी है सीधी सिलाई। लीजिए, वाइट से मैंने उल्टी सीधी सिलाई दोनों उतार ली हैं। अब मैं इस पिंक वाली से बनाऊंगी। दो फंदे ऐसे ही उल्टे बनाए हैं बटन पट्टी के लिए और फिर मैं सब फंदों पे फंदे फिर बढ़ाऊंगी आगे की साइड धागा करके, फिर सिलाई को एक फंदे में डाल के उसके ऊपर से घुमा के ऐसे ही करके मैं ये पूरी सिलाई को कंप्लीट कर लूँगी और लास्ट वाले दो फंदों पे फंदे नहीं बढ़ाऊंगी, दो शुरू वालों पे फंदे नहीं बढ़ाऊंगी और दो लास्ट वालों पे फंदे नहीं बढ़ाऊंगी। तो चलिए इस तरह मैं ये सिलाई को कंप्लीट कर लेती हूँ और फिर आगे दिखाती हूँ।
ये पिंक वाली सिलाई से उल्टी सीधी सिलाई दोनों कंप्लीट कर ली है और फिर एक वाइट वाली से उल्टी सीधी सिलाई कंप्लीट की है मैंने। चौदह फंदे फिर बीच में रखूँगी कमर के लिए और फिर नौ फंदे बाजू के लिए। तो इस तरह करके मैंने सारे फंदों को डिवाइड कर लिया है। और ये मैं पिन में फंदे डाल रही हूँ क्योंकि स्वेटर की मैं पूरी बाजू बनाऊँगी। तो ये मैंने चौदह फंदे पिन में डाल लिए हैं। और पिन को कर दिया बंद। अब मैं आगे वाली सिलाई में से फंदा लेकर ऐसे ही मैं सीधी सिलाई बनाऊँगी पिंक वाली ऊन से। चलिए अब दूसरी बाजू के लिए भी फंदे में डाल लूँगी। ये मैं सुई में फंदे डाल रही हूँ और ऊन पिरो रखी है सुई में, वही चौदह फंदे डालूँगी मैं। अगर आपके पास पिन नहीं है तो आप ऐसे कर सकते हैं, ये आपको दिखाने के लिए कर रही हूँ मैं, नया तरीका है। बीच में पिन परेशान भी नहीं करेगी स्वेटर बनाते हुए। लीजिए मैंने चौदह फंदे डाल लिए हैं। अब मैं सुई को निकाल लूँगी इन फंदों में से, क्योंकि पीछे धागे पे मैंने गांठ लगा रखी, धागा नहीं पिरो रखा, ऊन पिरोई हुई है और उस गांठ में से मैंने एक बार निकाल दिया और इसको ज़्यादा टाइट नहीं किया, हल्का सा ही टाइट किया है। तो चलिए अब अगली सिलाई से एक फंदा लेकर इसको बना लेते हैं और इसी तरह इसको कंप्लीट कर लेती हूँ, फिर दिखाती हूँ आगे कैसे बनाऊँगी।
लीजिए सिलाई को कंप्लीट कर लिया मैंने। अब मैं अब मैं पिंक कलर वाले से उल्टी सिलाई उतारूँगी। चलिए मैं इसी तरह उल्टी सीधी वाइट और पिंक से सिलाई उतार लेती हूँ और छः सिलाई बना लेती हूँ, तीन वाइट से और तीन पिंक से। उसके बाद बताती हूँ कैसे बनानी है चोली को आगे। ये पिन वाले फंदे खोलकर अब मैं सिलाई में डाल लूँगी और उल्टी सीधी सिलाई बनाऊँगी वाइट और पिंक से और इस बाजू को मैं कंप्लीट कर लूँगी। एक एक फंदा करके मैं इसमें डाल लूँगी सिलाई में। लीजिए सारे फंदे मैंने सिलाई में डाल लिए हैं। अब मैं पिंक कलर के ऊन से बनाऊँगी एक सीधी सिलाई और एक उल्टी। हम कोई भी स्वेटर में तब ऊन जोड़ते हैं, तब थोड़ा सा धागा एक्स्ट्रा रखकर और बड़े वाले धागे के ऊपर घुमाकर और फिर आगे सिलाई बढ़ाएँ, क्योंकि इस तरह स्वेटर ख़राब भी नहीं होगी और धागा खुलेगा भी नहीं। ये मैंने वाइट कलर की ऊन से बना लिया था, अब मैं पिंक वाली से बना रही हूँ एक सीधी और एक उल्टी सिलाई और फिर सीधी सिलाई में, और ये पिंक वाली से भी मैं बना चुकी हूँ। अब मैं वाइट कलर की ऊन से बनाऊँगी, एक उल्टी सिलाई बनाऊँगी और एक सीधी बनाऊँगी। और जो ये एक्स्ट्रा ऊन का धागा बचा हुआ है इस बड़े वाले धागे के ऊपर ऐसे लपेट दूँगी मैं।
अब मैं वाइट वाली ऊन से उल्टी सिलाई बना रही हूँ, सीधी बना चुकी हूँ। लीजिए वाइट वाली ऊन से भी उल्टी सीधी सिलाई कंप्लीट कर ली थी और पिंक वाली से भी उल्टी सीधी सिलाई दोनों कंप्लीट कर ली। अब मैं फंदे बंद कर दूँगी, दो का एक, दो का एक करके इस तरह इस सिलाई को मैं पूरी कंप्लीट कर लूँगी और सारे फंदों को कर दूँगी बंद। लीजिए सब फंदों को मैंने बंद करके कंप्लीट कर दिया है और लास्ट वाला फंदा बचा है और इस लास्ट वाले फंदे में से ये एक्स्ट्रा धागा कट करके रख दिया और उस फंदे में से उस धागे को निकाल दिया और ये बाजू हो गई हमारी बंद। चलिए अब मैं दूसरी बाजू, ये दूसरी बाजू के फंदे भी मैंने सुई वाले धागे में से निकाल कर सिलाई में डाल लिया था और बाजू को कर लिया कंप्लीट। तो चलिए मैं दिखाती हूँ कितनी सुंदर चोली बनकर तैयार हुई है। और कमेंट करके मुझे बताएँ ये चोली आपको कैसी लगी है, अच्छी लगी है तो भी कमेंट करना और अच्छी नहीं लगी है तो भी कमेंट करना। एकदम सिंपल तरीके से बनाई है चोली और बहुत ही सुंदर चोली बनकर तैयार हुई है। एक बार आप भी ज़रूर बनाएं, वीडियो को शेयर करें। मिलते हैं अगली वीडियो में नई रेसिपी, नए आइडिया, नई कोई गोपाल की ड्रेस के साथ या नई कोई कुर्ती डिजाइन के साथ। राधे राधे।